हलो फ्रेंट्स दो बड़िंग इशुज आफ इंडिया में आपका स्वागत है मैं आसिफ नजीन दोस्तों आई डिसकस कर लेते हैं आज की न्यूज आज है नाइन्थ आफ नवेंबर और हम डिसकस कर रहें देहिंदू तो फ्रंट पेज पे जो नीज दिख रही है बीजेप अपोजिशन टियर इंटू इच अधर तो आप सबको पता होगा कल 8 अफ नवेंबर था और यहीं वो दिन था जिस दिन नोटबंदी लागू हुई थी राइट डिमान्टाइजेशन का एनॉंस्मेंट हुआ था तो उस पे कल दोनों पार्टियां रूलिंग पार्टी और पोजिशन ने एक दूसरे पर आरोप पर त्यारोप एक ने ब्लैक डे मनाया तो एक ने एंटी ब्लैक डे मनाया तो इसमें हमारे काम का वैसे कुछ है नहीं एक ने इसके फाइदे गिना तो दूसरे ने इसके होने वाले नुकसान को कॉंट कराया तो यह सारे चीजे हुई तो हमारे लिए एक चीज़ बच इसमें फायदे की है कि इससे होगा क्या कि हमें रूलिंग पार्टी ने जो फायदे गिना है वह पॉस्टिव और अपोजिशन ने जो निगेटिव गिना है वह निगेटिव तो दोनों मिला कि हमारी एक आंसर राइटिंग में यह सब इसमें हमारे काम का कुछ है निगेट एक यह निउस देखिए बहुत ही फेमस निउस जो है इसकूल में रियान मर्डर जो हुआ था तो उसमें हुआ यह है कि एक नया खुलासा हुआ है कि किसी बच्चे नहीं 11 क्लास का बच्चा था उसी ने इसकूल के एक्जाम को चुडेंट ने यह मर्डर किया था तो यहाँ पर बस कुछ खास नहीं है और आप सब को पता होगा अगर आप दिल्ली में हो तो दिल्ली की एयर क्वालिटी के बारे में आप सब को मैं क्या बता हूँ मतलब इस सीरियस इस रियली एमर्जेंसी कंडिशन ना इन डेली तो ब ब्रीटिंग की प्राबलम है जिनको जो अस्थमा वगरे के पेसेट होते हैं उनके लिए तो बहुत क्या नव है एमर्जेंसी कंडिशन हो गई है आपको पता हो अगर देखिए कल जो था लेवल जो था पॉलुशन का देखिए 448 था और हमने अभी कल डिसकस किया था 400 जो ह पॉलुशन कंट्रोल बोर ने यह बताया कि यह सिवियर कंडिशन में आ गया है ठीक है तो हमारे लिए इंपोर्टेंट हो जाता है CPCB तो आई देख लेते हैं CPCB क्या है राइट तो सेटर पोलुशन कंट्रोल बोर जो है यह एक स्टेचेट्यूटरी अर्गनाईजेशन ह और यह किस में आता है Ministry of Environment and Forest of Climate Change के अंडर में आता है 1974 में यह इस्टेब्लिश किया गया था और किसके अंडर अंडर Water Prevention and Control of Pollution Act ठीक है याद रखेगा महुत इंपोर्टेंट नहीं यह जो इस्टेब्लिश किया गया था 1974 में तो अंडर Water Prevention and Control of Pollution Act 1974 के थाद इसको स्टेब्लिश किया गया था हाला कि यह इसके अलावा भी यह जैसे Air Prevention and Control of Pollution Act 1981 यह सब चीजें भी इसके फंक्शन है ठीक है इनके फंक्शन सिर्फ Water तक की सिमित नहीं है Air और भी सारे Pollution ठीक है Environment Protection यह सारे चीजें भी देखता है यह ठीक है तो इसमें आपको यह याद रखना है कि यह इसके थुरू बनाए गया था ठीक है Water Prevention Control Pollution Act 1974 के थुरू और इन्होंने जो यह एक्शन लिया है वह इस पर लिया है ठीक है यह एक्शन का मैटर है इसलिए एक्शन यह इन्होंने इस एक्ट के तहत लिया है मतलब एर पॉलुशन वाला जोमेटर चलना दिल्ली में तो यह इस एक्ट के थुरू वह कंप करेंगे इस पर और एक और चीज देख लेते एक्ट आप लोगों पता हो तो यह देखिए यह भी इसमें इनका ही काम है 1986 का ही है ठीक है ना तो यह सारे चीजें हमने देखी यह इसको याद रखिएगा आप लोगो थोड़े से प्रिकॉशन लेने होगे घर में रहना होगा और बेटर यह होगा कि आप लोग मास्क बगरे लगा के निकले ठीक है और बच्चों को इसके एक्स्पोजर से दूर रखे क्योंकि बच्चे काफी वल्लरेबल होते हैं और जो पेसेंट है उनको भी ब बाहर निकलने से बचे तो आगे यह देखिए इंटर लेकुटर जो है अब इनकी मेटिंग का सिलसिला शुरू हो गया है और इन्हों ने कल उमर से मुलाकात की है यह जो यह वहां के एक्सियम है आपको पता हो अगर ठीक है तो इन्हों ने और नोंने भी कहा है कि हम सबसे म यहां पर हुई है और यह लगे हुगे है वहां पर प्रावलम को सॉल्व करने में ठीक है तो आगे देखते हैं आगे क्या है आगे एक अच्छी नियूज है देखिए मैरी कॉम विन्स कोल्ड तो हमारी मैरी कॉम जो है उन्होंने कोल्ड जीता है और इन्होंने जीता है ना ट वाइट बरदर सफिंधिल है तो यह दखे पहली बार देखे गए है और यह बहुत ही रेर्ड देखे जाते हैं जो white spotted जो होते हैं यह बहुत rare केरव है यह दिखाई देते हैं और लिखा है कि पिछली बार के बाद यह पहली बार देखा गया था spotted for the first time in the dillegri is earlier in this year by wildlife photographer तो यह सारे चीज़े और तो हमारे यहाँ पर vibrant हो जाता है डीलगिरी biosphere reserve राइट तो आये देख लेते हैं डीलगिरी biosphere reserve रिजर्व है कहां पर तो यह देखिए यह हमारे कुछ वायों से रिजर्व है और यह डिलगिरी बाइस्फिर रिजर्व देखिए यह केरला बें केरला और यह बिल्कुल एक्षटि यह के बॉडर पर यह ट्राइजंक्शन पर ही है लेकिन यह केरला बेहीं बना जाता है रैट अगर गलत हूं तो प्लीज इंफार्म किजिएगा परदेश में दन्दा देवी उत्तरा खट में रना आपका चीए गुजरात में ठीक है पन्डा और यह है एंपी में राइट पंचवड़ी यह भी है एंपी में सिम्ली पाल उडिसा वे यह सारे चीजे तो यह सारे चीजे याद होती रहेंगी राइट तो बढ़ते हैं आगे इंपॉर्टेट नहीं है और उसने रेप का केसी वो एक तरीके से रेप मतलब केसी साभीत नहीं हुआ ठीक है ना रेप मतलब जो मेडिकल एविदेंस नहीं है रेप के राइट तो वैसे कुछ खास है नहीं हमारे लिए एक नीचे निउस है देखिए यह सेलेब्रेटिंग चेरी ब्लॉसम तो आपको पता होगा वहाँ पे शिलांग में यह एक फेस्टीवल चलना है यह इंटरनेशनल चेरी ब्लॉसम फेस्टीवल है तो उसी की यह विक्चर है खासी जो है खासी एक ट्राइब है वहाँ पे आपको पता होगा और खासी एक हिल भी है ठीक है ना ख हुँआ कि जापान का बहुती फेस्टिवल इको शकुरा शाय से कुछ वहां पर कहते हैं आइड को चैरी ब्लौसम इसको histori5 कहते हैं यह जापान का यह फेस्टीवल है और काफी वहाँ पे इसको सेलेबरेट किया जाता है तो चेरी आप लोगों को पता होगी इंडिया में भी नार्थ एस्ट वे यह किया जाता है ठीक है यह चेरी का देखिए यह पीड़ है तो बस इतना ही जाए चेरी ब्लॉसम हमारे इंटर और भी सिट्वेशन देरे-देरे खराब होती जा रही है और लोग देरे-देरे मास लिप पे जा रहे है ठीक है बाइकार्ट कर रहे है यह जो डाक्टर वहाँ पे और क्योंकि उड़की जो कुछ डिवार्ट से उड़को वाकि गवर्मेट में बारे से इंकार कर दिया था अगे की news में setting the stages for defy jst देखें है 18 Państwo लगाई गई है यह producer है जो इसको इसका प्रोटेश्ट कर रहा है इसका विरोध कर रहा है और किस तरीके से कर रहा है देखी इनोंने कहा है कि 18% जो होता है उसको यह क्या कह रहा है कि जो टिकेट यह लोग बाठते है उसमें 0% GST या नहीं की लेते रही है ठीक है न इनोंने देखी लिखा हुआ है कि वन काइड अफ प्रोटेस्ट अगेजड जीएस्टी टैक्स रिजाइब प्रोड्यूसर आफ करणा ब्यूजिकल आर्टिस्ट सेट टु डिफाइड टैक्स डॉब बाइसलिक टिकट विदाउट क्लेक्टि एटीर परसें तो वह एटीर परसेंट जो जो जीएस्टी आप उस अधिया पर उनके प्रोज और काइड से तो आप यहां पर एक एंगल आपको मिलता है आप एक पॉइंट लिख सकते हैं कि इससे यह सारे चीज़ें हो सकती है तो इस देखते एक पॉइंडर को सॉल्व करने में यह हैं फुल साविक हुआ है तो यह सारे चीज़ें आप में यह प्रशन कर सकते हैं यह शieneUS योपि योपि में पता हो आप लोगों को को अलक्शन होने है तो यह कहरे हैं कि जते करया कि बोदी को चैनलेज किया है कि अगर वो जैसा कि उनकिता कि लोधु कौ्द गवर्पार कहते है कि मैं कब्रेट चूँ अगर ऐसा है तो आपsk़े बोदी को ठीक है और यह भी कहा है कि सिर्फ पूर ही थे जिनको नोट बैट का दर्द झेलना पड़ा है तो यह सारे चीज इंपोर्टेट नहीं है बस ऐसी एक एक थोड़ा सा देख लेगी है और हाँ देखी जो हम उपर डिसकस कर रहे थे द्यूज इसमॉक से देली की जो ए और इसमें 4000 से ज्यादा लोग बारे गए थे तो यह एमस के डाइरेक्टर है अनरदीम गुलेरिया इन्हों ने इस से कंपेर किया है इन्हों ने ग्रेट इसमॉग अफ लंदर जो 1952 का था इस से कंपेर किया है इसको और इन्हों ने यह भी कहा है कि बहुत सारे फ्रेश कैस और जो अस्थमा से क्रोनिक और डिजीज को सीओ पीटी कहते है इसके नावा कार्डियो वैस्कुलर डिजीज तो यह सारे चीजे नए फ्रेश कैसे इनको देखने को मिल रहे हैं और फाइब दिसमर नाइट में 52 को एक ठीक एलो इस मौन को लंदर पे देखने को मिला था औ और चार दिनों तक यह था और उससे कह रहे हैं कि एस्टिमेटेड बोर देन 4000 पीपल है डाइट राइट तो यह सिचुएशन है तो आप समझेए कि क्या हाल है हमारे देश का हमारी इस्पेशली दिल्ली का और गौर्मेंट हाथ में हाथ धरी बैठी हुई है अभी तक कोई स्टिक्ट एक्शन नहीं लिया गया है और यह चुकि यह पॉलिटिकल चीज़े होती आप लोगों को पता होगा कि दिल्ली में आबाद्मी पार्टी की सरकार है थोड़ी सी देखिए फिलाल में पॉलिटिकल बात कर रहा हूं लेकिन यह चीज़े जन्विन है राइट चु तो यह आप इनको एक्शन लेनाई चाहिए राइट क्योंकि देखिए हजार्डस मतलब बहुत हो गया अब तो 301 से 500 की कंडिशन जो है हजार्डस मालते है और यह 448 क्रास कर गया है तो यह समझ सकते हैं कि क्या हाल है यहां का देखिए अगली दिल्ली एल्जी ठिक्स ही द काफी बात है यहां पर की आपको पता होगा यह एक हेरिंग चल रही है तीन दिलों से और यह भी कहा है कि डिसीजल जो एलेक्टेट गवर्मेंट का डिसीजल था मतलब यहां पर जो लेजिसलेटिव असिबली लाई गई थी वह इस लिए लाई गई थी क्योंकि यहां पर यहां के पब्लिक की डिमार्ड थी यह दिमोक्रेटिक डिट थी तो यह कहरें कि इसको ध्यान में रखना चाहिए और 69 जो यह कंस्टिशिजल अबेट मेंट के थूरू इसको लाए गया था आप लोगों को पता हो तो गवर्मेंट टू नेशनल कापिटल राइट तो यह कह है कि कोड को इसमें देखना चाहिए कि पूपल का सेंटिमेंट क्या कहता है ठीक है क्योंकि यह इसपेशल प्रोविजन है और अगर आप ऐसा करते हैं इसपेशल प्रोविजन को अगर आप डिप्रिश करते हैं इसको तो एक तरीके से डिमाक्रेशी को डिप्रिश करना है तो यूशूड इंटर्प्रीट प्रवीज़र टू एडवाल सर रिपॉब्लिग अडिमॉक्रेट फार वांफ दिगवर्मेट तो यह कहता है कि एक तरीके से मतलब गौर्मेट को जादा इंपावर करा चाहिए यह गवर्मेट को जादा पावर देरा चाहिए क्योंकि वह क्य तो यह कह रहे है कि चुक्कि वो जनता है कि दौरा चुली गई गवर्मेंट है तो उसको ज्यादा वो पावर मिलने चाहिए तो यह सारी बात है इन्होंने पॉइंट रख्या है और इसके लावा यह करें कि सेक्शन 44 आफ जी गवर्मेंट ऑफ देशनल केपिटल इसको एडवाइस पे काम करना चाहिए ठीक है तो थोड़ा साम ने इसको देखा और आगे की दिउस देख लेंगे इन्डिगो वाला देखे जो केस हुआ था इसमें क्या हुआ था कि बार पिट हो गए थी एक पैसेंजर के साथ तो डिजी सीय ने क्या किया है रिपोर्ट सब्मिट की है और इन्डिगो ने इस पे बाफी बागी है तो डिजी सीय तो हम यह देख लेते है डिजी सीय क्या है तो आए देख लें, DGCA आखिर है क्या, तो ये डिरेक्टर जनल अफ सिविल एवियेशन, ये क्या है, एक रिगुलेटरी बॉडडी है सिविल एवियेशन की, ठीक है न, ये मिनिश्टरी आप सिविल एवियेशन में ही आती है, और इसका काम क्या है, ये इन्वेस्टिगेट करती है, एवियेशन इन्वेस्टिगेट ये इसके बारे में देखी तो आए बढ़ते हैं और आगे और आगे एडिटोरियल, इसकी पिंग एडिटोरियल, और ये देखिए कुछ आज पेज में प्राब्लम आ रही है, पता नहीं कैसे ये तो लेकिन फिर भी देखते हैं, ह तो एक कॉलेजेस को कंपीट करने के लिए, मतलब कंपेटिशन बढ़ाने के लिए उनकी रैंकिंग होने वाली है, तो इसमें 2771 हायर जो है एडिकेशनल इस्टिचूट इसमें पारिसिपेट करेंगे, तो एक इस्टिचूट है, डिकेशनल इस्टिचूट रैंकिंग फ्र 2016, 2017, 2018, यह तीसरा इसका एडिशन है, तो जो टॉप के कालेजेस हैं उनकी यह रैंकिंग करता है, और यह कंप्रिहनसिव लिखा है कि रैंकिंग आफिसे रैंकिंग आफ फायर एजुकेशन इस्टिचूट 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 इंग कालेजेज और बिजनेस स्क इसिचूटर इस्टिचूटर है यह जो हाइर एजुकेशन से इस्टिचूटर है उनकी करता है, और यह फ्रेंकिंग करता वर्क कब यह लांच किया गया था यह 2015 में ठीक है 19 सिप्टमब्र 2015 को इसको एड़ाप्ट किया गया था तो यह क्या करता है राइक करता है हमारे हाईर एजुकेशन की तो और यह देखे एक मन्ने का से रिलेटेड एक साड ड्यूज है और यह न्यूज यह है कि अभी तक 3,653 करोण यह जो है पेमेंट अभी तक इनको रिलीज नहीं किया जा सका है ठीक है इनका डिस्मर्समेंट अभी तक नहीं किया जा सका है और क्यों नहीं हिवा है क्योंकि सिर्टर और स्ट्येट के बीच में डिस्प्यूट है ठीक है है तो होता है दिस्प्यूट का का खौब कर भूगतता है हमेशा आप जिता है ठीक है तो यहां पर देखेON लिख रहें कि अतना सारा इम्ट ऑब्ढिक 맞 Итак तो 930 करोर जो है वह वेजस का इसमें है तो यह भी भी दिव और डिए डिटिव बैलन्स वाज़ वाज वाज आये सबसे जादा है 245 240.56 थे ठीक है और यह करेंगे चेह तेड़ स्टेट्स जो है ये निगेटी बैलेंस दिखा रहे है निगेटीब बैलेंस का मतलब यही है कि काम किया जूका है ठीक है दुटेंज डरोटरूरर्ट अप्लमेंड गॉर्टी स्किम देट वास तो यह तो थोड़ा सा इस पेज में दिक्कत है इधर वाली तो हो गई न्यूस राइट थोड़ा सा इधर की देख लेते हैं इधर क्या है हाँ फाइल हो गया तो आए फिर देखते हैं नीचे है क्या हाँ देखिए सुप्रीब कोड ने क्या किया है आप लोगों को पता होगा सुप्रीम कोड रिकाल्स आडर टो टेक अप डिले में मरणना वाप प्रोसीजर की बात जन्होंने कहा था कि हम अपने तरीके से रिकॉल किया है कि आपको दो सालों गए अभी तक आपने इस पे कोई कारवाई नहीं की कोई कि इंप्रूमेंट देखने को नहीं मिला है हाला कि इस पे और चीज आई है कि जो सीजी आई है यह जो देखे कमेटी जो थी तीन मेंबर कमेटी थी राइट उसमें सीजी इसको नीट कर रहे थे तो जो दोन जजिस थे उन्होंने कहा इस पर पब्लिक खेरिंग होनी चाहिए लेकिं सिज्ञाई ने कहा नहीं ऐसा नहीं होना चाहिए उन्होंने डिस एग्रिमेट इस पे शो किया लेकित कि सीचुएशन कफी वर्ष है हमारे वाहां हाइज को की बात करें तो सेविर हाई कोड़ है जहां पर एक्टिक जिस जस्टिस काम कर रहे है समझ रहे हैं इक्ट और चीज़ को एक स्टेट किया गया उनके प्रियेट को यह सारे चीज़े आप लोग देख सकते तो इसी पर थोड़ा सा इन्होंने रिकाल किया है गवर्मेंट से पूछा है कि आप इसमें क्या कर रहे है और यह देखें कि बिटेन के जो है प्रिस चार्स वह इंडिया आए हुए है और मोधी को बीड़ पीएब इन्वाइट इम फार सी एच ओ जीएब तो सी एच ओ जीएब क्या है सी एच ओ जीएब है कावर्मेंट मिटिंग तो इसके बारे भी थोड़ा सा देख ले आई यह देखते हैं कि दि मतलब यह दो साल में होती है ठीक है तो यह क्या होती है यह मिटिंग हेल्ड होती है और अलग-लग जगों पर होती है और रेस्पेक्टिव पीएव या प्रेसिडेंट इसमें पार्डिस्पेट करते हैं जो की कॉमर्विल्थ के मेंबर है राइट कुछ दा हेड आफ दी सब्सक्राइब यहां पर लिखा हुए नाइटी सब्सक्राइब तो यह सारे चीजे थोड़ा बहुत यह देखते रहेंगे तो बात में हमें दिक्कत नहीं आएगी तो यह देखिए इस पेज में कुछ थोड़ी दिक्कत है हाँ देखिए पाकिस्तान ने हिल्प करने की बात किये चुकि आपको पता हो कि इस बार गुरु नानक जी का बाबा गुरु नानक का फाइफ फिफ्टी एस बर्थ अनिवर्सिरी बनाई जा रही है बनाई जानी है दोहजार उन्डीस में चीग है तो उसके थुरू क्या कि है पाकिस्तान ने कहा है कि हम भी हो सकेगा हम आपकी हिल्प करेंगे ठीक है तो पाकिस्तान डिख्लेशन कम डेज आफ्टर इस्लामबाद एलाउ इसलामबाद छहूँ सो इंडियर पेलिग में गिरिग ल किया है वहाँ पर विजिट करने के लिए कहां पर डधनकारा पर वो पैदा हुए थे ठीक है अन्वर फेस्टिवल वहां पर बनाया जा रहा है बर्थ अनिवर्शरी आप गुरुनारेक बनाया जा रही है तलवर्णी साहे पाकिस्तान में राइड तो यह सारे चीज़े इसके लाव देखें इंडिया अर्ज टु जॉइन बेल्ट रोड इनिशियेटिव चाइना ने कहा है कि हम इन्वाइट करते हैं इंडिया को बेल्ट रोड इनिशियेटिव जॉइन करने के लिए तो इन्हों ने कहा है कि CPEC जो है उसमें अपनी ऑब्जेक्शन को यह खतम करना चाहिए ठीक है चाइना अन्विनेज ने इंडिया टु चाहिए और अपना इस्टेंड चेंज करना चाहिए ठीक है तो हमारे लिए इंपोर्टेट क्या हो जाता है थोड़ा सा देख लेते हैं CPEC के बारे में तो CPEC की बात करें देखिए चाइना पाकिस्तान एकनोमिक करीडोर यह एक कोनेक्शन आफ इंफ्राइस्ट्रक्चर प्रोजेक्ट है और यह अंडर कांस्ट्रक्चर ने थ्रूआट फॉर्ट शिस्टी मिलियन का इसमें इन्वेस्ट किया है ठीक है और इसका मक्सद यह है कि इन्फ्राइस्ट्रक्चर को मॉडर्राइस किया जाना है और इसकी थोड़ी सी हम वैप में आपको दिखाने की कोशिश करते हैं ऐसे को यह देखिए यह देखिए चाईडा का यह जिस्द्याउंग रिजन और यह देखिए पाकिस्तान से यह पास होगा और गौदर को यह जोड़ेगा ठीक है तो इंडिया का कंसर यह है कि आपको अगर इंडिया जॉइट कर लेता है तो इसका मतलब यह इंडिया एकसेट कर रहा है कि यह रिजर्ड पाकिस्तान का है तो यह थोड़ से इंडिया के कंसर्ण है और यह बहुत इस्टेटिक लोकेशन है गवादर पोर्ट आप अगर तो पता हो तो ठीक है और यह इसमें बस इतना ही जाने फ्राइट से केसेट है जो जो डोने डोड एक्सचेंज किये थे और कुछ जैसे दूसरे के काउंट में पैसे लोग डाले थे तो इस टाइप से रिलेटेड और कुछ एकसेज बनी मगर पाई गई थी तो 77 केसेट है और इसमें जो 396 करोड है वो इल्लीगल तरीके से जो रिकवर्ड किये गए जो पैसे जैसे आप लोगों को पता होगा उदर काफी रेट पढ़ रही थी और लोगों पास पैसे बरामद हो रहे थे तो उस टाइप से 36 करोड ही और देखिए मैंना जैसा कहा उपर हमने बात की है कि इसके फायदे तो फाय सब चीजों में का रहे हैं काफी कभी आई है तो दिवार्टाइशन के यह फायदे में आप चीजे लिख सकते हैं और डिमॉक्रेटिक हां देखिए वहां पे एलक्षन हुए है यूएस में तो वहां पे डिमॉक्रेटिक्स ने काफी अच्छी वापसी की है और तीर यह अच्छी ख़वर है कि ूजर्सी के मेयर होंगे वह सिक होंगे और यह सिख होंगे और यह निऊचने में अच्छी पूटिन है और रॉर्स्या की materia हर सकती है आपको और ईवार्ड पढ़त हम अक्यारब पर्लिटिक्व आज़र्स तो इननों ने क्या किया है थोड़ी से यह कंट्रोवर्सियों में आ गई है कि इस्राइल की और वहां पे इसलों ने हॉलिडेय विजिट थी इसको इन्हों ने डिस्क्लोज नहीं किया था तो अब यह वहां पे काफी कि वह रहा है और रहे ने मिस्टर मिस्ट पटेल हैड विस्टेड गुलान हाइट्स दुरिंग दे विजिट गुलान हाइट्स को भी इन्हों ने विजिट किया जब कि यह कह रहा है कि दिस वूड गो अगेस्ट अ लॉग इस्टेंडिक बिलिटिश फॉरेंड पालिसी आफ ट्रीटिंग दरीजन ऐस एल्ग पॉइल डेट्व एंट जो है वहारा वर्जन ये है वहां की पॉरेंड पालिसी है उस का मालाएं यह है हमारा फॉरेंड पालिस यह कहते है कि यहल्ड से यहीवшन ड़ारा यह ना और इन्होंने बेंजाविन नितन्याहू से भी मुलाकात किये फैमिली हल्डे पर इन सब बातों का उन्होंने बाद में खुलासा किया आप अपोलजाइज भी किया तो हमारे लिए इपॉर्टेट हो जाता है गोलान हाइट्स गोलान हाइट्स के बारे में कोश्चन का पार्ट है जो कि इसराइल ने कवजा किया हुआ है ठीक है यह बगल की है यह लिबनान है ठीक है और यह आपको पता हो यह जो दिख रहा है कि यह जार्डन यह इजिप्ट यह सीरिया यह कंट्री आप याद रखे इस कंट्री पर शायद इस बार भी कुश्चन आया था यूपेससी में और यह इसख में लैच तो यह तीजिए aster आप याद रखे और यह वेश्टन अपन यह गाज़ा इस टिप यह गाज़ा प्टी नहीं है यहाँ पर यह तो आगे बढ़ते हैं वह बिदिग शुड्स इंटेंस्शन यह कहा है कि कि यह कहा है फिलिपिन्स ने फिलिपिन्स ने कहा है कि बिजी को अपनी इंटेंशन को क्लरिफाई करना चाहिए कहां पर यह कह रहे हैं साउच चाइना सी में साउच चाइना सी में आपनों को पता होगा यह इसलिए कह रहे हैं क्योंकि एपक की मिटिंग हो रही है ऐस्या पैसि ठो हमारे लिए प्रण्टेट क्या हो जाता है थोड़ा साथ देख रही थै साउस चाईना इना सी यह है चाईना और बिटिक हो रही है यहां पर और यह जो कश शं करे beetje किया है कि फिलिपिंस क्योंगे यह डिस्प्यूट चाइना के साथ ठीक है ना इसमें फिलिपिन्स और ये ताइवान वगरा भी इकुलूड है साउथ चाइना से के इसे डिस्प्यूट में और हमारे लिपॉर्टेट देखें कई लोकेशन यहाँ पे इसको आप याद रखें यह इस प्राटली आइलेट और यह पार्सल आइले सब्सक्राइब करना चाहिए तो आपक का भी हमने जिकर किया तो आइए अपक देख लेते हैं अपक है क्या तो एशियल पैसिफिक एकनॉमिक कोपरेशन जो है यह क्या है यह फ्री ट्रेड थ्रू आउट एशिया पैसिफिक रिजिए प्रपूट करने के लिए बनाए गया और इसके लावट भी बहुत सारे इसमें देखिए यह वेमबर आफ जी एट वूट मपटू एट इसमेट जो है जीट के वह आगया थे इसको एक मिनट हां तो यह है हमारा तो इसमें अभी 21 मेंबर है राइट और 1989 में इसको स्टेब्स किया गया था यह सारे चीजे और यह सब्मिट होती है ठीक है सारे हैट के जो गौर्मेट के हैं होते हैं इसमें पार्टिसिपेट करते हैं और हाँ ठीक है रहा ट्रेड से रिलेटेड मेली यहां पर डिसकर्शन होते हैं ठीक है और 21 है पैसिफिक रेप मेंबर जो एकनॉमी है उनका यह यह संगठर है और तो इसके बारे में थोड़ा सब्सक्राइब देखा और बढ़ते हैं आगे तो आगे देखते हैं हमारे लिए ओम यह तो पेज ठीक है और इस पर हमारे लिए कुछ है नहीं एक न्यूज है तिलंगारा देखे इस्टेट वाइस जो इस आफ डूइंग बिजनेस की रहती है उसमें तिलंगारा ने टॉप किया है और तिलंगारा के बाद जो अगले है वो है सेकेट पे हर्याना फिर है ओड यह जो इंसुरेंस डेवलेटरी एंड डेवलप्मेंट अथार्टी है वह यह डिवार्ड कर रहा है इसके लावा स्रिलंका से लेटर अबने डिसकस कि थी वहां के लोगों ने वहां की गवर्मेंट इंजाम लगाया था कि वहां पर आयल की शार्टेज हो रही है और कर ली राइट सो दैसे इट फार टोड़ेटर थाइट थाइक यू